Welcome back to Official Akhtar Raheman Sir YouTube channel. एक नए वीडियो में आपका फिर से बहुत बहुत वेलकम है। टीईटी के स्कैम को लेकर फिर से खबरें आना शुरू हो चुकी है। जब 20 जून के बाद जो पीडीएफ आपके सामने आई थी, जिसको हमने अपने टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड किया, आप वहां से उस पीडीएफ को देख सकते हैं। उसके बाद से जो है टीईटी से जुड़ी हुई खबरें आने लगी है, जैसा टीईटी स्कैम को लेकर। और यहाँ पर बताया जा रहा है टीईटीच्या त्या बोगस शिक्षकाविरोधात कारवाईला शुरुआत। मतलब टीईटी के अंदर टीईटी स्कैम में जितने भी टीचर्स थे उनके ऊपर अब कार्रवाई जो है वो बारी बारी से शुरू हो चुकी है। इस न्यूज़ के माध्यम से बताया जा रहा है। हम वीडियो में तफसील से आपको इसकी इन्फॉर्मेशन देंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन जो है वो आसानी से मिल पाए। और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर हमारे टेलीग्राम और WhatsApp group को ज्वाइन कर लेना है, जहां से आपको तमाम शासन निर्णय और परिपत्रक वक्त वक्त पर देखने के लिए मिलेंगे। तो आइए बढ़ते आगे, वीडियो को लाइक कीजिए। तब्बल 7800 जणांवर सेवा समाप्तीची कारवाई होणार। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि करीब करीब 7800 लोगों के ऊपर सेवा समाप्ति की कार्रवाई होंगी। इस तरीके से न्यूज़पेपर के हवाले से बताया जा रहा है। हम देखते हैं पूरा मामला। राज्यभरात गाजलेल्या बोगस टीईटी प्रमाणपत्र घोटाळ्यातील दोषी शिक्षकांवर सेवा समाप्तीची कारवाई करण्यास सुरुवात झाली आहे। ही कारवाई बीड जिल्ह्यातून सुरुवात करण्यात आली आहे। तर यापुढे चौकशीमध्ये मिळालेले राज्यातील विविध शिक्षकांची सेवा समाप्ती करण्यात येणार असल्याची माहिती यावेळी मिळाली आहे। त्यानुसार बीड जिल्ह्यातील 69 बोगस शिक्षकांवर त्यांचे टीईटीचे दोन हजार एकोणावीसमधील प्रमाणपत्रच अवैध ठरवण्यात येत आहे। त्यामुळे या शिक्षकांना त्वरित सेवामुक्त करण्यात येणार आहे। तर येणाऱ्या काळात तब्बल 7800 जणांवर सेवा समाप्तीची कारवाई होणार असल्याची माहिती सूत्रांच्या माध्यमातून मिळाली आहे। तो सबसे पहले बीड जिले का नंबर इसमें लगा है कि आपको बताया कि हमने कुछ एक वीडियो डाली थी सुबह में, जिसमें शायद 78 लोग जो है बीड के जिनकी सेवा मतलब जो भी है टीईटी की सेवा समाप्ति तो वहाँ पर नहीं बताया गया है। वहाँ पर सिर्फ बताया गया है कि इनके टीईटी के जो प्रमाण पत्र थे उसको invalid कर दिया गया, मतलब अपात्र कर दिया गया है उनके टीईटी प्रमाण पत्र को। सेवा समाप्ति का जिक्र वहाँ पर नहीं था, मैं क्लियर कर रहा हूँ। उसके बाद जो है आप <clears throat> फिर आगे देखेंगे तो देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है महाराष्ट्र राज्य परीक्षा परिषदेच्या वतीने दोन हजार अठरा साली घेण्यात आलेल्या टीईटी परीक्षेत मोठ्या प्रमाणात घोटाळा झाले असल्याचे पोलिसांच्या चौकशीत समोर आले आहे। पुणे येथे या संदर्भात गुन्हा देखील दाखल झाला असून अनेक अटके देखील यावेळी करण्यात आले। या गोंधळ कारभाराचा अनेक शिक्षकांना फायदा झाला असून त्यांनी बोगस टीईटी प्रमाणपत्राच्या आधारे जिल्हा परिषदेसह अनेक अनुदानित शाळांमध्ये शिक्षकांची नोकरी मिळवली। मागील काही वर्षभरापूर्वी त्यांच्यावर शिक्षण विभागाने कारवाई केली होती, मात्र त्यातील काहींनी न्यायालयात धाव घेतली होती, त्यांचे वेतन सुरू राहिले होते। मात्र आता त्यांचे टीईटीचे प्रमाणपत्र अवैध ठरले जाणार असल्याने त्यांच्या सेवाही समाप्त होणार असल्याचे अधिकारी स्तरावरून सांगण्यात आले। त्यामुळे आता येणाऱ्या काळात आणखी किती लोकांच्या नोकऱ्या जातील याकडे सर्वांचे लक्ष लागले आहे। तो देखिए बहुत बड़ी लाइन यहाँ पर लिखी गई है कि जो लोग कोर्ट में गए थे औरंगाबाद या मुंबई या फिर नागपुर, अगर उनके प्रमाण पत्र भी अवैध यहाँ पर साबित हो जाते हैं तो अधिकारियों की तरफ से ये बताया जा रहा है कि उनको भी सेवा समाप्ति का आदेश दिया जाएगा। ये हम हमारे तौर पर नहीं कह रहे, जो भी चीज़ें हमारे सामने आई हम उसको देखकर ये चीज़ें बता रहे हैं कि आधिकारिक तौर पर ये बताया जा रहा है कि उन लोगों को सेवा समाप्ति का आदेश दिया जाएगा जो लोग कोर्ट से स्टे लेकर आए थे, लेकिन जिनके प्रमाण पत्र अब अवैध हो गए या जो भी है वो लिस्ट में उनके नाम आए हैं तो उनको सेवा समाप्ति का आदेश दिया जाएगा। कन्फर्मेशन नहीं है, लेकिन इस न्यूज़ के हवाले से इस तरीके से बताया जा रहा है। इसकी कोई <clears throat> जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन या लेटर अभी तक लॉन्च नहीं किया गया है। वीडियो बेहतर लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस स्कैम से जुड़ी हुई हर खबर जानने के लिए आपको हमारे टेलीग्राम और WhatsApp group को ज्वाइन कर लेना है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी बेहतर अपडेट के साथ।